नमस्कार दोस्तों, मेरे पामिस्ट्री चैनल में आप लोगों का स्वागत है। और आज ये पाम आया है इकतीस thirty one years age a young man के, जो बिजनेसमैन भी है, साथ में एक्टर भी है। ऑलरेडी एक रीजनल फिल्म में ये बतौर हीरो एक्टिंग भी कर चुके हैं। काफ़ी बड़ी बजट की फिल्म थी, लेकिन बहुत अच्छी चली नहीं। इनका जो बिजनेस है वो एडवर्टाइजिंग एजेंसी के बिजनेस है और ये बिजनेस इनके पुश्तैनी बिजनेस है। ये इनके फादर के भी बिजनेस था। फादर के बिजनेस से कुछ अंश इनको मिला था, जिनको इन्होंने बिना कोई स्ट्रगल के बहुत बड़े ऑलरेडी कर चुके हैं। आगे अपने बारे में जानना चाहते हैं, तभी जो हमने कहा इसको बारे में थोड़ा इसको बारे में थोड़ा हम लोग डिटेल एनालिसिस करते हैं। जब भी आपको इस तरीके का करियर मिले, एक्टिंग करियर, एडवर्टाइजिंग एजेंसी के करियर, मीडिया के करियर, किसी भी तरीके का एंटरटेनमेंट एजेंसी से अगर कोई इंसान जुड़ी हुई हो और उसको अगर आपको सक्सेस मिलता हुआ दिखे, ऐसा तो आपको बहुत सारे लोग मिल जाएंगे जो स्ट्रगल कर रहे हैं, लेकिन उनको सक्सेस मिलेगा कि नहीं उसके लिए पहले आप लोगों को देखना पड़ेगा उनके वेनस माउंट। वेनस माउंट कैसा होना चाहिए। बड़ी होने से काम नहीं चलेगा। फिफ्टी सिक्सटी परसेंट लोगों के पाम में वेनस माउंट बड़े ही होते हैं। वो उभरा हुआ होना चाहिए, जैसे इस पाम में दिख रही है, जैसे कि एक अंडे हो। अंडे को अगर आधा काट के पाम में रख देंगे वेनस माउंट के ऊपर, तो वो जैसा उभरा हुआ रहेगा उस तरीके का उभरा हुआपन होना चाहिए वेनस माउंट में, चाहे पाम किसी भी आकार में हो। वेनस माउंट की जगह चाहे बहुत बड़ी ना भी ना भी मिले, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पाम बहुत ही नैरो लंबे टाइप के होते हैं, वहाँ पे वेनस माउंट की जगह कम देखने को मिलती है। लेकिन अगर वो एंटरटेनमेंट एजेंसी से जुड़ी हुई है और उनको सक्सेस मिली हुई है तो उनका भी वेनस माउंट इसी तरीके का उभरा हुआ ज़रूर रहेगा। तो ये प्लस पॉइंट है आपके पाम में, जो दिखाती है कि एंटरटेनमेंट एजेंसी से कामकाज अगर आप करेंगे तो आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगा। दूसरी बात, ये बिज़नेस आपके फैमिली बिजनेस है, क्योंकि आपके पिताजी भी करते थे। हाँ, हो सकती है कि आपको वहाँ से अंश मिले और पिताजी के बिजनेस आप नहीं करते, आप खुद के करते, लेकिन पिताजी से ही कुछ अंश इनको मिला था जिनको इन्होंने आगे चल के बड़ा किया और सक्सेसफुल बनाया। तो वो जब भी फैमिली बिजनेस के बात आ जाती है, माइंड लाइन लंबी हो जाती है। तो माइंड लाइन आपकी भी काफ़ी लंबी है, वो दिखाती है कि हाँ, आप पुश्तैनी बिजनेस, जो भी आपकी फैमिली बिजनेस है, इसको नए नए तरीके से कीजिए, बड़ा कीजिए, चाहे कितना बड़ा कर सकते हैं, जो भी आपका सपना हो सब इस बिजनेस से सक्सेस हो सकती है। जैसे कि मुकेश अंबानी ने किया, उनका भी माइंड लाइन बहुत ज़्यादा लंबी है। अनिल अंबानी के उस तरीके का नहीं है, उन्होंने उसका सत्यानाश कर दिया, लेकिन मुकेश अंबानी के माइंड लाइन काफ़ी लंबी है, जो इनके कारण उन्होंने अपने पुश्तैनी बिजनेस को बहुत बड़ा किया और बहुत बड़ी सक्सेस अचीव भी कर ली। तो उस तरीके का आपका भी है माइंड लाइन बहुत ज़्यादा लंबी। तो इस फैमिली बिजनेस को आप बहुत, चाहे कितनी बड़े आप कर सकते हैं, आप कर लीजिए, कोई भी कभी भी उसमें आपको रुकावट नहीं आएगी, ना ही कभी आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ होगी। आप इजीली उसे बहुत बड़ा कर सकते हैं और एडवर्टाइज एजेंसी के बिजनेस बहुत बड़े भी होते हैं।
तो उस बिजनेस में आपको बहुत बड़ी सक्सेस मिलेगी, उसकी माइंड लाइन से हमें क्लियर इंडिकेशन मिली और बिना कोई स्ट्रगल के। ऐसे लोग जब भी मैं कहता हूँ कि लंबी माइंड लाइन हो तो बिजनेस में अगर करने जाएंगे तो आप लोगों को एक शुरुआत में कुछ सालों की स्ट्रगल होती है, लेकिन वो फैमिली बिजनेस हो जाए तो कोई स्ट्रगल नहीं होती है। उसकी एक एकदम एग्जाम्पल आप लोगों के सामने यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है। काफ़ी सक्सेसफुल ये ऑलरेडी बन चुके हैं, आगे भी इनके लिए बहुत बड़ी सक्सेस ज़रूर वेट कर रही है। तो ये दिखा रही है कि इनको फैमिली बिजनेस में भी सक्सेस मिलेगी। लेकिन जब ये एंटरटेनमेंट एजेंसी ही से ही जुड़ी रहती है और एक्टिंग करियर में चले जाते हैं, एक्टिंग में सिर्फ आपकी क्वालिटीज़ के ऊपर ही डिपेंड नहीं करेगी, आपकी वेनस माउंट कितनी स्ट्रांग है उसी से हम लोगों को रिजल्ट नहीं मिलेगा। आपको सन माउंट को भी देखना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि सन माउंट से हम लोगों को फेम मिलती है। अगर आप एक्टिंग कर रहे हैं तो आपकी एक्टिंग करियर, चाहे आप कितनी भी बड़ी एक्टिंग करें ना करें, उससे कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ती है। फ़र्क ये इस बात पे पड़ती है कि आपके सन माउंट में क्या-क्या पॉजिटिव है, क्योंकि वो आपको फेम देगी, वो आपकी जान पहचान देगी, लोगों के अंदर आपकी एक्सेप्टेंस को देगी, वो देती है सन माउंट। सन माउंट को अगर देखें तो ऐसे नेगेटिव आपको कुछ दिखने को नहीं मिलेगा। लेकिन जब भी आप इस मरकरी माउंट को देखेंगे, इसकी जगह को देखेंगे, देखिए मरकरी माउंट को अगर ड्रॉ करना है तो आप लोगों को इसी तरीके से ड्रॉ करना है। बहुत बड़ी जगह ले रही है, जिनके कारण सन माउंट की जगह कम मिल रही है, पहली नेगेटिव साइन। दूसरी नेगेटिव साइन, इस सन माउंट में ना ही कोई लकी बहुत स्ट्रॉन्ग साइन है, बस दो खड़ी लाइन हमें प्रोमिनेंट मिलता हुआ दिख रही है, वो भी हार्ट लाइन के बहुत ऊपर, इतना भी गैप बहुत ज़्यादा है तो हार्ट लाइन के बहुत ऊपर, और ना ही कोई बहुत स्ट्रॉन्ग कोई साइन हमें फिर सन माउंट में देखने को मिल रही है। तो इस हिसाब से पाम के हिसाब से, आपके पाम के हिसाब से, आपके मरकरी माउंट के हिसाब से आपकी सन थोड़ी कमज़ोर पड़ रही है, जिनके कारण शायद, शायद आपको एक्टिंग करियर में उतनी बढ़िया सक्सेस नहीं मिल पाएगी जितनी आपकी ये पुश्तैनी बिजनेस में मिल पाएगी, फैमिली बिजनेस में मिल पाएगी। लेकिन फिर भी अगर आपको एक्टिंग करना है और कुछ नाम आप कमाना चाहते हैं तो एक काम कीजिएगा, ओल्ड बर्मीज रूबी लिख लीजिएगा। ओल्ड बर्मीज रूबी बहुत महंगा होता है, कई लाख रुपए लग जाएंगे आपके। तो वो तीन चार कैरेट के वेट के आपको इस फिंगर में गोल्ड के साथ पहनना है। हो सके तो कभी बर्मा जाइएगा तो खुद ही खरीद लीजिएगा वहाँ से, या फिर कोई बहुत बड़ी ऑथेंटिक जगह होगी तो ओरिजिनल आपको ओल्ड बर्मीज रूबी मिल जाएगी, तो तीन चार कैरेट के आप यहाँ पे पहन सकते हैं इस फिंगर में, उससे आपको कुछ फेम सक्सेस ज़रूर मिल पाएगी। तो ये आपके लिए अच्छी रहेगी। तो अभी चलेंगे आपकी ओवरऑल पाम की ओर और, आपकी कैरेक्टर और आपकी जो कैरेक्टरिटीज़ है उसके बारे में हम लोग आपकी पाम से जानने की कोशिश करेंगे। बहुत बड़ी और स्क्वायर साइज़ की पाम है, बहुत ज़्यादा फिजिकल लेबर दे सकती है ऐसे इंसान। मेहनत में कभी भी ऐसे लोग कोई भी कंजूसी नहीं करते हैं। आप 24 घंटे में 20 घंटे भी मेहनत करने के लिए बोलिएगा, ये लोग कर पाएंगे। और बड़ी पाम मैं पहले भी बहुत बार बता चुका हूँ, बड़ी पाम मतलब बहुत ही ज़्यादा मेहनती और ऐसे लोग बिल्कुल हार नहीं मानते हैं। इन्होंने भी अपनी फ़ोन पे बात की तो उन्होंने अपने बारे में ही बताया था, तो मैं वही सोच रहा था कि मैं अपने एनालिसिस में भी यही बताता हूँ कि ऐसे लोग हार तभी मानते हैं जब ये लोग बिल्कुल ज़ीरो पे चले आते हैं, ले, लेकिन तब तक लड़ते रहते हैं जब तक इनके थोड़ी सी भी इनमें शक्ति हो, चाहे वो किसी भी तरीके से हो, फाइनेंशियल हो या फिजिकल हो। ये लोग तब तक हार नहीं मानते हैं जब तक ये बिल्कुल मर ना जाए। यही बात उन्होंने भी कही, ये बात मैं इसी पाम से भी कह रहा हूँ और हमेशा मैं इसी तरीके का बड़े पाम का ये मैं ज़रूर कहता हूँ कि ऐसे लोग ऐसे मेहनती होते हैं कि जब तक एकदम हार डिफीट कंफर्म ना हो जाए, हंड्रेड परसेंट डिफीट कंफर्म ना हो जाए, ये लोग हार नहीं छोड़ते हैं। यही रहती है ऐसे लोगों को सक्सेस की जो मेन कीज़ कह सकते हैं कि ऐसे लोग इसी कारण सक्सेस भी ऐसे लोगों को बड़ी मिलती है, बड़ी पाम की तरह। थम देखेंगे, ऐसे देखेंगे तो बड़ी पाम में थम छोटी हम लोग को देखने को मिलती है, लेकिन इनके पास थम जो है काफ़ी लंबी हमें दिखेगी। तो ये हल्की सी लंबी थम भी इनके लिए काफ़ी पॉजिटिव रहेगी और ये इनको बहुत अच्छी लीडर भी बनाएगी और इनको लोगों को इन्फ्लुएंस करने की जो क्वालिटी रहेगी वो भी काफ़ी अच्छी हाई रहेगी। विल और लॉजिक पार्ट को देखेंगे तो इस पाम के विपरीत, पाम के हिसाब से विपरीत इनके लॉजिक पार्ट काफ़ी लंबी है। तो पाम तो टोटल फिजिकल है, लेकिन थंब यहाँ पे मेंटल दिखा रही है, तो इनके ज़िंदगी में बैलेंस रहेगा। ये प्लानिंग भी कर पाएंगे थंब की वजह से, एग्जीक्यूशन का काम कर पाएंगे बेहतरीन तरीके से पाम की वजह से, दूसरों से मेहनत भी अच्छी तरह से कर पाएंगे, लीडरशिप क्वालिटी अच्छी रहेगी, थंब बड़ी है और लॉजिक पार्ट भी काफ़ी लंबी है और पाम बड़ी है तो खुद के फिजिकल लेबर भी बहुत बेहतरीन तरीके से दे पाएगी। तो थंब और पाम की कॉम्बिनेशन से ये एक बैलेंस पाम, बैलेंस पाम बन गई है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा फिजिकल लेबर के साथ साथ बेहतरीन लीडरशिप क्वालिटी भी हम लोग को दिखने को मिल रही है, साथ में प्लानिंग भी अच्छी तरह से ये लोग कर पाते हैं। इंडेक्स फिंगर क्रॉक है, लीडरशिप क्वालिटी अच्छी रहेगी, हाई लीडरशिप क्वालिटी को इंडिकेशन कर रही है, साइज़ भी बड़ी है, ज़िंदगी में अपॉर्चुनिटी भी मिलेगी, छोटी फिंगर भी काफ़ी लंबी है, सन के थर्ड फैलेंस तक तो पहुंच ही रही है, कम्युनिकेशन में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मरकरी माउंट तो बहुत ही बड़ी है, इतनी बड़ी मरकरी माउंट टोटली हंड्रेड परसेंट business ही करते हैं ऐसे लोग। इतनी बड़ी मरकरी माउंट होगी तो जनरली ऐसे लोग कभी भी जॉब के लिए जाते नहीं हैं, बिजनेस के पैशन रहते हैं और बिजनेस करते हैं, और ये भी बिजनेस कर रहे हैं, आगे भी ये बिजनेस ही करेंगे और बिजनेस में बहुत बड़ी सक्सेस इनको ज़रूर मिल पाएगी। हाँ, खड़ी लाइन नहीं दिख रही है, मरकरी की लाइन अगर देखेंगे तो यहाँ पे छोटी है, लेकिन ये जो बड़ी सी मरकरी माउंट है ये सारे चीज़ों को इग्नोर भी करा देगी, बहुत ज़्यादा इनको प्रॉब्लम भी नहीं होगी इतनी बड़ी मरकरी माउंट होने के कारण। इसी की पावर बहुत ज़्यादा है। सन माउंट की बात पहले ही कर चुका हूँ। सैटर्न माउंट दबी होनी चाहिए, दबी है, सैटर्न माउंट पॉजिटिव है। यहाँ पे हम लोग दूसरी पिक्चर में जाएंगे सैटर्न माउंट के लिए और हम लोग और कुछ देखने की कोशिश करेंगे। यहाँ से हमें सब कुछ नहीं दिखेगा, एक मिनट, एक मिनट दीजिए। सैटर्न की, हाँ, यहाँ से अगर हम लोग सब कुछ देख पाएंगे। फिर से हम लोग को और एक पिक्चर में जाना पड़ेगा। पहले बात तो यहाँ पे देखा दिखा देता हूँ जो उस पिक्चर में नहीं दिखी थी, इंडस्ट्रियल लूप, ठीक है ना। सन और सैटर्न के बीच में अगर इंडस्ट्रियल लूप बने तो ऐसे लोगों को बिजनेस जो है बड़ा करना चाहिए। आपको जो बिजनेस है उसे बड़ा करना चाहिए। छोटे बिजनेस में आप लोगों को ना ही सक्सेस मिलती है, ना ही आप लोगों को सुकून मिलती है। इंडस्ट्री लूप है ये, बिजनेस लूप नहीं है। इस दोनों में डिफरेंस करना हम लोगों को चाहिए। इंडस्ट्री बड़ी होती है, बहुत बड़ी बिजनेस को ही इंडस्ट्री कहते हैं। तो उस तरीके का लूप आपके पाम में है तो आपकी बिजनेस बहुत बड़ी ज़रूर हो पाएगी। चलते हैं अभी सैटर्न माउंट की ओर। सैटर्न माउंट को अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे माउंट से बनी हुई एक फिश साइन बनता हुआ दिख रही है। ये जॉब साइन नहीं है, ये फिश साइन है। यहाँ पे भी आपको एक छोटी सी फिश साइन बनता हुआ दिखेगा। तो सन माउंट में तो बहुत सारी लकी साइन नहीं थी, लेकिन सैटर्न माउंट में हमें फिश साइन बनता हुआ दिख रही है। फेम शायद उतनी ज़्यादा ना मिले क्योंकि एडवर्टाइजमेंट एजेंसी में इनको बहुत बड़ी सक्सेस मिल जाएगी, तो इनको शायद उनका खुद का नाम उतना ज़्यादा नहीं आएगी, क्योंकि ये जो सारे प्रोडक्ट के एड देंगे उसी का नाम होगा। हम लोग तो टीवी में कितने बड़े बड़े ऐड देखते हैं, हमें थोड़ी ना पता होता है कौन सी एजेंसी वो ऐड बनाया है, पता नहीं होती है ना। तो उस तरीके का बिजनेस में फेम की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन वो सारे जो ऐड देते हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसे भी कमाते हैं वो लोग। तो ये लोग यही इंडिकेशन दिख रही है, शायद फेम उतना ना मिले लेकिन पैसे ये खूब कमाएंगे। फिर सैटर्न में फिश साइन हो तो भरपूर पैसा ही देती है, सिर्फ पैसा। तो आपको भरपूर पैसा मिलेगा ज़िंदगी में, बहुत ज़्यादा आप पैसे कमा ज़रूर पाएंगे। यहाँ पे भी एक छोटी सी फिश की फॉर्मेशन जैसी बनती हुई दिख रही है, जो पुश्तैनी एसेट का आपका कुछ ना कुछ हेल्प ज़रूर करेगा। फादर का बिजनेस का अंश तो मिला ही है, चाहे छोटी ही मिली हो लेकिन मिला है। आगे चल के एसेट का भी आपको लाभ ज़रूर मिल पाएगा, ये हमें यहाँ से इंडिकेशन मिल रही है। लेकिन सैटर्न माउंट में एक नेगेटिव साइन भी है आपके पाम में, वो चीज़ हमें इस पिक्चर से क्लियर मिलता हुआ दिखेगा। देखिए ये बहुत अच्छी साइन नहीं है।
ये यहाँ से एक लाइन आ रही है, यहाँ तक जा रही है हल्की सी बन के, और यहाँ से एक लाइन आके इस तरीके से जा रही है, जो एक इनकम्प्लीट है, बहुत हंड्रेड परसेंट तो नहीं, लेकिन सिक्सटी परसेंट आप कह सकते हैं कि शनि का वलय है, रिंग ऑफ सैटर्न है इनके पाम में। तो रिंग ऑफ सैटर्न अगर हो तो ऐसे लोगों को ज़िंदगी में दुख बहुत ज़्यादा रहते हैं, सौरो जिसे कहते हैं, ऐसे लोगों के ज़िंदगी में दुख बहुत ज़्यादा रहते हैं। तो इनकी ज़िंदगी में दुख भी बहुत ज़्यादा रहेगा, सब कुछ आपको नहीं मिल पाएगी ज़िंदगी में। इसकी मैं रेमेडी मैं बता देता हूँ आपको, एक एमेथिस्ट धारण करनी चाहिए, नीलम नहीं। चाहे कोई भी भले ज़िंदगी में नीलम कभी भी मत धारण कीजिएगा, नहीं तो बहुत ही ख़राब हो जाएगी। एमेथिस्ट दस पंद्रह कैरेट के करीब ले सकते हैं, दस कैरेट के करीब अगर लेते हैं तो इस फिंगर में सिल्वर के साथ पहन लीजिएगा। अगर पंद्रह कैरेट या उससे बड़ा लेते हैं तो गले में लॉकेट बना के सिल्वर के साथ लॉकेट बना के धारण कर लीजिएगा, या किसी भी तरीके से पहन लीजिए, हाथ में पहनिए, बाजू में पहनिए। पंद्रह कैरेट से ऊपर लेके पहन सकते हैं, और अगर फिंगर में पहनना है तो दस कैरेट के करीब, ठीक है। और पंद्रह कैरेट से ज़्यादा अगर गले में और वो दूसरी जगह पे लेना है तो पंद्रह बीस कैरेट के ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। धीरे धीरे ये आपकी ख़त्म हो जाएगी, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, एकदम कभी भी नहीं दिखेगी, किसी भी इमेज में नहीं दिखेगी, तो आपकी हालत ज़रूर सुधरेगी, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ ज़रूर आएगी। लेकिन ये साइन अगर बन, बना रहे तो ज़िंदगी में कुछ ना कुछ चीज़ों के लिए आप लोगों को रिग्रेट ज़रूर रहती है, को हमें मिल नहीं पाती है। ये साइन सारे ख़राब साइनों में से एक है जो आपके पाम में सिक्सटी परसेंट, हंड्रेड परसेंट नहीं, सिक्सटी परसेंट बन रही है। हंड्रेड परसेंट होती अगर एक ही लाइन इस तरीके से बनती तो हंड्रेड परसेंट होती। दो लाइन दो त-, दो ओर से आ रही है और उसको मिल के एक बना रही है तो कुछ ना कुछ रिग्रेट आपको ज़रूर रहेगा। जुपिटर माउंट के पास आते हैं, जुपिटर माउंट आपकी ठीक ठाक है। यहाँ पे सलमान रिंग भरमार है, सलमान रिंग है तो काम के प्रति काफ़ी निष्ठावान रहते हैं और बहुत सारे सलमान रिंग हैं, मतलब बहुत ही ज़्यादा निष्ठावान हैं ऐसे लोग। जितनी ज़्यादा सलमान रिंग, जितनी लंबी स्ट्रॉन्ग सलमान रिंग, उतनी ज़्यादा आप अपने काम के प्रति निष्ठावान होते हैं। तो काम के प्रति तो आप काफ़ी निष्ठावान हैं, धर्म के प्रति भी आपकी काफ़ी निष्ठा रहेगी, मिस्टिकल साइंस में भी ऐसे लोगों की इंटरेस्ट रहती है। जुपिटर माउंट ठीक ठाक है, सक्सेस को आप अचीव भी जो करेंगे उसको एंजॉय भी कर पाएंगे और आपको सेटिस्फेक्शन भी मिलेगी। बहुत सारी स्क्वायर साइन भी दिख रही है, बहुत सारी स्क्वायर साइन हो तो लीडरशिप क्वालिटी अच्छी रहती है, टीचिंग क्वालिटी भी अच्छी रहती है। ऐसे लोगों को अपने जो नॉलेज है दूसरों को जब पास ऑन करते हैं तो काफ़ी अच्छी तरीके से कर पाते हैं, इसीलिए ऐसे लोग काफ़ी अच्छे लीडर और अच्छे टीचर ज़रूर बन पाते हैं। मार्स माउंट को देखेंगे, मार्स माउंट की जगह भी अच्छी मिल रही है, दोनों के दोनों मार्स माउंट की जगह ही अच्छी मिल रही है, जिनके कारण आप फील्ड में काम अच्छी तरह से कर पाएंगे। किसी भी तरीके का फील्ड की काम हो, चाहे वो बिजनेस के ज़रिए हो या फिर आप एक्टिंग के जाए आए, वो सारे फील्ड के ही काम होते हैं। वो सारे कामकाज आप बेहतरीन तरीके से कर पाएंगे। पाम में स्पोर्ट्स लाइन दिख रही है तो ये स्पोर्ट्स से जुड़ी हुई एक्टिविटी रह सकती है। जॉब साइन भी एक दिख रही है यहाँ पे बनता हुआ। तो एसेट से जुड़ी हुई कोई भी प्रॉब्लम आपके साथ हो सकती है। हो सकती है कि बाद में चल के आपकी फैमिली एसेट में कोई प्रॉब्लम आए या कोई आप एसेट खरीदे उसमें कुछ प्रॉब्लम आ जाए। तो एसेट जब भी खरीदिएगा उसको थोड़ा देखिएगा। ये जो जॉब साइन है स्पोर्ट्स लाइन में दिख रही है, तो आइदर आप किसी स्पोर्ट्स में बहुत ज़्यादा एक्टिव थे, उसमें अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं, चाहते थे और वो बन नहीं पाई, फेलियर स्पोर्ट्स लाइन दिखा रही है। दूसरी ये मार्स की माउंट पे बन रही है, तो मार्स से जुड़ी हुई मतलब किसी एसेट या लैंड से, प्रॉपर्टी से जुड़ी हुई किसी डिस्प्यूट का इंडिकेशन भी हो सकती है। ये दो चीज़ हो सकती है आपके साथ होने के चांस रहेगा, दोनों में से एक ज़रूर हो पाएगी। वेनस माउंट स्ट्रॉन्ग है, पहले ही बता चुका हूँ, बहुत ज़्यादा उभरा हुआ है और बहुत सारे लग्जरी लाइन भी है। तो लग्जरी लाइन तो आपके पास काफ़ी अच्छी है और इतनी ज़्यादा लग्जरी लाइन होगी तो लग्जरी तो ज़िंदगी आपकी काफ़ी बीतेगी। लग्जरी में आप कुछ ना थोड़ी बहुत पैसे ज़रूर खर्च करेंगे, महंगा गाड़ी, महंगा कपड़े, महंगा घर, ये सब कुछ आप ज़रूर ले पाएंगे। हाँ, एक लाइन दिख रही है बहुत ही स्ट्रॉन्ग आ रही है, लाइफ लाइन को अभी तक काटी नहीं, आगे चल के ये कटती है तो रिलेशनशिप में बहुत बड़ी चेंजेस आती है ऐसे लोगों की ज़िंदगी में। डाइवोर्स हो जाना, पूरे फैमिली से डिचा डिटैच होके बहुत दूर अकेले चले जाना, किसी ना किसी बड़ी रिले रिलेशनशिप में बहुत डीप रिलेशनशिप ऐसे लोगों के साथ कट हो जाती है। लेकिन अभी तक ऐसा सिचुएशन नहीं है क्योंकि आपकी लाइफ लाइन को ये कभी काटी नहीं, अगर कटती है तो ही। चलते हैं और क्या क्या है यहाँ पे हम लोग देखने को मिल रही है एडिक्शन लाइन, जो लाइफ लाइन और फेथ लाइन को काट के इस तरीके से जाइए जा रही है। किसी भी तरीके का एडिक्शन हो तो उसे छोड़ दीजिएगा, नहीं तो आपकी सेहत के ऊपर वो इफेक्ट ज़रूर डालेगी। दूसरी चीज़, अगर लंबे समय तक कोई मेडिसिन ले रहे हैं तो उसे गैप दीजिएगा, नहीं तो मेडिसिन भी आखिर चल के आपकी मेडिसिन नहीं जहर का काम करेगा, आपकी सेहत में हानि कराएगी। तो इसके बारे में ध्यान रखिएगा हमेशा। चलते हैं आपकी मून माउंट की ओर। ठीक ठाक है मून माउंट। मून माउंट पे यहाँ पे एक फिश की फॉर्मेशन जैसा बनता हुआ दिख रही है इस तरीके से। आपकी फेथ लाइन भी यहाँ से मून माउंट की तरफ से शुरू हो रही है। लाइफ लाइन की लंबी ब्रांच, लाइफ लाइन खुद ही मून माउंट के अंदर डीप आ रही है। फेथ लाइन की एक ब्रांच भी इस तरीके से सन की तरफ घूम रही थी। ये सब कुछ दिखा रही है फॉरेन का कनेक्शन आपके साथ ज़रूर जुड़ेगा, चाहे आप बाद में चल के फॉरेन जाके सेटल हो जाए, फॉरेन अपना बिजनेस शुरू करे, या दूसरे स्टेट में जाके सेटल हो जाए, दूसरे स्टेट जाके आप अपना बिजनेस करें, आइदर दूसरे स्टेट या दूसरे कंट्री, कुछ भी हो सकती है, लेकिन फॉरेन लैंड के साथ आपका करियर के साथ जुड़ाव ज़रूर रहेगा। ऐसा भी हो सकती है बाद में चल के आप दूसरे कंट्री या दूसरे स्टेट में जाके सेटल ही हो जाए, उसकी एक इंडिकेशन तो दिख रही है। और फॉरेन मनी का भी इंडिकेशन दिख रही है, फॉरेन पैसा आपके पास ज़रूर आएगा।
उसका भी यही क्लियर इंडिकेशन यहाँ से हमें पता चल रही है। तभी आपकी मेन लाइंस को एक बार देख लेते हैं। हार्ट लाइन क्या कह रही है? हार्ट लाइन वैसे तो ठीक ठाक है, जुपिटर के अंदर तक जा रही है, किसी को पैसे वगैरह उधार देंगे तो संभाल के दीजिएगा, फॉरफिट होने का चांस ज़्यादा रहेगा। सिर्फ पैसे ही नहीं, एसेट के मामले में भी ऐसे कह रहा हूँ, कीमती चीज़, कुछ भी कीमती चीज़ दूसरों को अगर संभालने देते हैं या दूसरों को उधार देते हैं तो मिलने में परेशानी आ सकती है। धर्म के लिए पैसे ज़रूर खर्च कीजिएगा, टेंपल बनाने में, रिलीजियस कारणों में, चैरिटी में, ये आप लोगों को सुकून देगी। और सैटर्न में भी नेगेटिव साइन है ना, तो सैटर्न को वो भी एक रेमेडी है, चैरिटी में पैसे डालिए। गरीब को किसी भी तरीके का गरीब दिखे, हैंडीकैप अगर दिखे तो उन लोगों को दान ज़रूर दीजिएगा, बिना कुछ मांगे, मतलब बिना कुछ पाने के अपेक्षा रखे ज़रूर दीजिएगा, चाहे कितना भी दे सकते हैं दीजिएगा ज़रूर। उससे आपके ओवरऑल आपकी ज़िंदगी में बढ़ोतरी ज़रूर होगी, खुशियाँ, सक्सेस सब कुछ ज़्यादा मिल पाएगा। बहुत सारे ड्रॉप डाउन लाइन है, एक दो तीन चार पाँच छः, तीन बड़े तीन छोटे। तो ये दिखा रही है रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस, और इनके रिलेशनशिप में बहुत गहरा रिलेशनशिप इनके ऑलरेडी दो दो टूट चुके हैं। ये आपके लिए अच्छी हुई, आपको अभी मैं ख़राब लगूंगा लेकिन ये आपके साथ अच्छा हुआ। क्यों? क्योंकि ये अगर नहीं होती तो इस लाइन के साथ ये जाके लाइफ लाइन को आगे चल के हल्की सी टच भी कर रही है शायद, हाँ, तो ये आपको डाइवोर्स दे सकता था हंड्रेड परसेंट। अगर पहले शादी के पहले डीप रिलेशनशिप नहीं कट होती, इनके हो चुकी है, जो इनकी इंडिकेशन हमें क्लियर यहाँ से मिल रही है, तो शादी के बाद क्लियर चांस था कि डाइवोर्स भी हो सके, हो सकता है, होने के चांस क्लियर था, तो उससे आप शायद बच गए। लेकिन हो सकती है कि आपके शादी के बाद रिलेशनशिप भी उतनी बढ़िया ना चले, थोड़ी बहुत प्रॉब्लम रहे, उसके लिए मैं आपको अलग से रेमेडी दूंगा, वो शादी के बाद ज़रूर कीजिएगा, उससे आपकी प्रॉब्लम नहीं होगी। माइंड लाइन बहुत ही स्ट्रॉन्ग और क्लियर माइंड लाइन है। एक तो जुपिटर माउंट से शुरू हो रही है, लाइफ लाइन से अलग, तो जब भी लाइफ लाइन से अलग हो माइंड लाइन, तो ये क्या कहती है? ये कहती है कि ये इंसान दूसरे के डिसीजन के ऊपर परवाह नहीं करते हैं, खुद जो डिसीजन लेते हैं अपने बारे में वही करते हैं, चाहे वो कोई भी हो। वो डिसीजन अगर इनको अच्छा नहीं लगते हैं, चाहे उनका पिताजी हो, वाइफ हो, माता हो, कोई भी हो, बहुत अच्छा फ्रेंड भी हो, अगर कोई डिसीजन इनको या सजेशन देती है इनको और इनको वो पसंद नहीं आती है, तो ये अपने डिसीजन के ऊपर ही चलते हैं। कोई भी इनके ऊपर अपना डिसीजन नहीं मतलब दे सकते हैं। कोई भी सजेशन आप इन ऐसे लोगों को देंगे ना, ये हमें हमेशा चाहे कितनी भी अच्छी डिसीजन हो, अच्छी सजेशन हो, ये खुद से उसको एक बार नापेगा ज़रूर, उसके बाद उसके खुद के डिसीजन लेगा और उसी के ऊपर अमल करेगा।
तो ये कोई ख़राब चीज़ नहीं है। अगर पाम अच्छी हो तो ऐसे लोग खुद से जो डिसीजन लेती है वही अच्छी होती है, और हमेशा लीजिएगा, वही आपके लिए अच्छा भी रहेगा क्योंकि आपके पाम बहुत अच्छी है। तो आप जो भी अपने लिए डिसीजन लेंगे वो आपके लिए अच्छा ही होगा। दूसरी एक पॉजिटिव साइन इनके माइंड लाइन में, माइंड लाइन से आती हुई ये एम्बिशन लाइन। हमेशा मैं कहता हूँ अगर माइंड लाइन से क्लियरली कोई एम्बिशन लाइन आ रही है, ऐसे लोगों की एक तो एम्बिशन बहुत ही बड़ी होती है और उसे वो अचीव भी करती है। क्यों अचीव करती है मैं बहुत बार बता चुका हूँ, फिर से बता देता हूँ, क्योंकि ये माइंड लाइन है और हम लोग ज़िंदगी में जो भी पाते हैं, जो भी करते हैं, जो भी सोचते हैं, जो भी अचीव करते हैं, वो सिर्फ माइंड के वजह से। हम लोगों की दिमाग कैसा काम करेगा उसके ही ऊपर डिपेंड करेगा। तो जब दिमाग ही दिखा रही है कि आपके बड़े एम्बिशन है और दिमाग जानता है उस एम्बिशन को सक्सेस भी कैसे करना है, तो आपके लिए कोई भी बड़ी सक्सेस बड़ी नहीं होती है। ये उतना ही ड्रीम देखेंगे, उतना ही अपने टारगेट को बनाएगा जितना ये अचीव कर पाएगा। तो जो भी ये लोग टारगेट रखते हैं अपनी ज़िंदगी में वो अचीवेबल होती है और उसे वो अचीव भी करते हैं। तो जो भी इनके एम्बिशन होगी वो ये सक्सेस ज़रूर कर पाएंगे, चाहे वो करोड़ों रुपए के हो, लाखों के हो या अरबों के हो। जो भी ये अचीव एम्बिशन रखेंगे उसके लिए कैसे उसे अचीव किया जाएगा उसके कैलकुलेशन भी इनके दिमाग में रहेगा, उसी तरीके से ये लोग उसे अचीव भी कर लेंगे, कोई भी प्रॉब्लम, मेजर प्रॉब्लम नहीं आती है। तो ये माइंड लाइन से और एक चीज़, लंबी माइंड लाइन है, पहले ही बता चुका हूँ। पुश्तैनी बिजनेस में सक्सेस बिना कोई स्ट्रगल के बहुत अच्छी मिलेगी। फैमिली बिजनेस को ही आगे बढ़ाइएगा, बहुत बड़ा कर सकते हैं और उसको वैरायटीज तरीके से उसको एक्सपेंड भी कीजिएगा तो उससे भी आपको सक्सेस मिलेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। हमेशा मुकेश अंबानी जैसे जिस तरीके से अपने बिजनेस को आगे चारों ओर से बढ़ा रही है उसको थोड़ा देख लीजिएगा, उसको स्टडीज़ कर लीजिएगा, उसी हिसाब से आप भी आगे बढ़िएगा। उसी हिसाब से उतनी बड़ी ना मिले लेकिन उस हिसाब से आपको सक्सेस ज़रूर मिल पाएगी। चलते हैं लाइफ लाइन की ओर। बहुत बढ़िया लाइफ लाइन है, राउंड शेप में जा रही है और मून माउंट की तरफ अपनी मेन पार्ट को भेज रही है और एक इस तरीके से अंदर भी आ रही है। तो दो शाखाओं में बट रही है, एक मून की तरफ जा रही है जो दिखा रही है कि आगे चल के आप सेटल करेंगे बाहर, इधर फॉरेन कंट्री या फॉरेन स्टेट, कहीं पे भी अपने जन्म स्थान से दूर जाके सेटल होने का ही इंडिकेशन दिखा रही है। दूसरी ये जो अंदर की तरफ आ रही है ये दिखा रही है आप अपने रिलेटिव की या फिर अपने दोस्तों के बहुत करीब रहेंगे, उनके मदद करेंगे हमेशा, जब भी किसी को ज़रूरत पड़ेगी आपकी हेल्प की आप जाएंगे और गार्जियन की तरह हमेशा सबको मदद और हेल्प ज़रूर कर पाएंगे। उसकी एक इंडिकेशन यहाँ से हमें दिख रही है। और क्या-क्या चीज़ है आपके लाइफ लाइन में अगर हम लोग देखें तो यहाँ से एक लाइन, यहाँ से एक लाइन, बहुत सारे लाइन है। दूसरे पिक्चर में चलते हैं, वहाँ से हम लोग एज कैलकुलेशन करेंगे। एक मिनट दीजिए, हम लोग लेते हैं इस पिक्चर को। यहाँ से हमें मिलेगा किनके लाइफ लाइन की एज की कौन कौन सी एज में असेंडिंग लाइन निकल रही है। इस एज में, इस एज में, इस एज में इनके असेंडिंग लाइन निकल रही है। तो एज जो रहेगी इनकी तो करीब करीब हम जो दिख रही है प्रेजेंट एज में थर्टी टू के करीब एक बड़ी सक्सेस मिलेगी आपको। नया कुछ शुरू करना, नया कोई बिजनेस शुरू करेंगे, पुरानी बिजनेस में बड़ी सक्सेस मिल सकती है, कुछ भी इस तरीके से हो सकती है। एक आ जाएगी आपकी करीब करीब थर्टी फाइव थर्टी सिक्स के करीब, जहाँ पे आपको बिजनेस में सक्सेस मिल सकती है, आप कोई एसेट बना सकते हैं, बड़ी बिजनेस को एक्सपेंड कर सकती है, कुछ भी हो आपकी बहुत एक बड़ी सक्सेस ज़रूर मिलेगी। और एक होगी करीब करीब फोर्टी थ्री फोर्टी फोर के करीब। तो ये तीन एज पीरियड रहेगी आपकी ज़िंदगी में। थर्टी टू पकड़ लीजिए, थर्टी फाइव ही ले लीजिए अप्रॉक्स, और फोर्टी थ्री फोर्टी फोर अप्रॉक्स ले लीजिए, जिस एज में आपकी ज़िंदगी में बड़ी सक्सेस मिलेगी। इसे क्या कहती है? इसे कहती है इच्छा पूर्ति लाइन, असेंडिंग लाइन इंग्लिश में कहती है और इच्छा पूर्ति लाइन हिंदी में कहते हैं हम लोग। तो ये इस टाइम पीरियड में जो भी आपकी मन की इच्छा है वो होती है, चाहे कुछ नया चीज़ शुरू करना हो, कोई पुराना चीज़ को बड़ा एक्सपेंड करना हो। जो लोग नौकरी करती है उस टाइम पीरियड में नई नौकरी मिलती है, बड़ी सक्सेस मिलती है, प्रमोशन मिलती है। जो लोग बिजनेस करते हैं, नया बिजनेस शुरू करते हैं, बड़े पुराने बिजनेस को एक्सपेंड करते हैं, या उस टाइम पीरियड में उनके बिजनेस में बहुत बड़ी अच्छी सक्सेस मिल जाती है वैरायटीज तरीके से। तो ये सब कुछ होने का आपका ये रहेगा लाइफ लाइन की एज के हिसाब से। अभी चलेंगे आपकी फेथ लाइन की ओर। अभी आपकी एज है करीब करीब थर्टी वन थर्टी टू के करीब, राइट। तो थर्टी टू थर्टी वन के करीब आपकी फेथ लाइन क्या कह रही है, आगे चल के क्या कहेगी हम लोग थोड़ा देख लेंगे। तो थर्टी वन थर्टी टू आपकी जो फेथ लाइन की जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो एक लाइन यहाँ से नीचे से शुरू हो रही थी। करीब करीब अगर देखें तो पच्चीस छब्बीस की एज, तो बहुत ही कम उम्र में ही आप पैसे कमाना शुरू कर चुके थे। उसकी इंडिकेशन यहाँ से दिख रही है, आगे चल के वो ख़त्म हो रही है क्योंकि वो मेन फेथ लाइन के साथ कनेक्टेड नहीं है। मेन फेथ लाइन आपकी स्टार्ट हो रही है यहाँ से, और यहाँ पे एक हल्की सी ब्रांच है जो यहाँ पे एक स्टार की फॉर्मेशन भी बना रही है, स्टार की फॉर्मेशन बना रही है और आगे चल रही है। तो यहाँ पे आपकी एज अगर देखें तो ये आपकी प्रेजेंट एज है थर्टी वन थर्टी टू जो आपकी प्रेजेंट एज है। तो इस एज में आपको एक बड़ी सक्सेस मिलेगी। मिल चुकी है कि मुझे पता नहीं, अगर मिल चुकी है तो मिल चुकी है, नहीं मिली है तो ज़रूर मिल पाएगी क्योंकि स्टार साइन है। स्टार साइन इस पीरियड में है तो आपको सक्सेस ज़रूर मिल पाएगी। इस एज में आपकी शादी भी होने के चांस है। अगर इस एज में आपकी शादी नहीं होती है तो थर्टी थ्री जहाँ पे आपकी मेन फेथ लाइन प्रॉपरली शुरू हो रही है। तो यहाँ पे जो अगर हम लोग देखेंगे थर्टी थ्री के करीब, जहाँ पे आपको एक बहुत बड़ी ज़िंदगी में करियर में सक्सेस स्टार्ट हो जाएगी, जहाँ पे आप पैसे बहुत अच्छी तरह से कमा पाएंगे, उस पैसे से आप अपने लिए एसेट बना पाएंगे, अपने जीवन में खर्च कर पाएंगे, बहुत बढ़िया सेविंग्स कर पाएंगे। मतलब आपकी जो लाइफ है, सेटल कहते हैं ना, लाइफ की सेटलमेंट, वो आपकी थर्टी थ्री इयर्स एज से ही पता चल रही है। ये आपकी लाइफ की गोल्डन पीरियड की स्टार्टिंग भी है। अभी आपको अचानक एक सक्सेस मिलेगी, ठीक है ना, लेकिन सक्सेस एक ही मिलेगी जिसकी कंटिन्यूएशन शायद नहीं होगी। मतलब एक बहुत बड़ा ऑर्डर आपको मिल गया, आपने कुछ करोड़ रुपए कमा लिया, फिर बिजनेस जैसा चल रहा था उसी तरीके से चलेगा, ठीक है ना, उस तरीके से एक धमाका होगा फिर शांत हो जाएगी। लेकिन थर्टी थ्री से जो होगी आपकी कैरियर बहुत अच्छी चलना शुरू हो जाएगी, जो आपकी कंटिन्यू होगी। ये एक इवेंट है और ये कंटिन्यूअस इवेंट होगी, तब जाके शायद आपकी यही रहेगा कि हर महीने ही आप करोड़ों रुपए कमा रहे हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि इस फेथ लाइन के ऊपर में फिश साइन की फॉर्मेशन है। तो ये थर्टी थ्री से आपकी करियर की गोल्डन पीरियड शुरू हो जाएगी और लाइफ लॉन्ग कंटिन्यू होगी, उसमें कोई बात नहीं। शादी शादी होने का चांस आपके ये स्टार साइन के कारण इस एज में भी हो सकती है, और नहीं तो थर्टी थ्री जहाँ पे ये फेथ लाइन शुरू हो रही है, मेन फेथ लाइन, उस एज में होने का चांस आपका ज़्यादा रहेगा। और उसके बाद कोई भी मेजर प्रॉब्लम इश्यूज आपके कैरियर से जुड़ी तो नहीं है, रिलेशनशिप में ऑलरेडी हो चुकी है, आगे भी होने का चांस तो रहेगा थोड़ी बहुत अगर रहती है, मैं रेमेडी साथ में ही दे दूंगा, उस रेमेडी को कीजिएगा, धीरे धीरे वो प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। तो ये हो गई आपकी जो एनालिसिस थी उसकी। दो तीन आपके सवाल है, वो मैं बहुत ही पर्सनल सवाल है, इसलिए मैं उसको अलग से आपको बता दूंगा, वो इस एनालिसिस में मैं नहीं रख रहा हूँ। तो इसी के साथ साथ इस पाम के एनालिसिस को यहीं पर रखेंगे, एक नया पाम लेके बहुत जल्द आएंगे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, शुक्रिया आप लोगों का।